बच्चों, संस्कृत के इस वीडियो में सभी का स्वागत करती हूँ और आज हम लोग अभ्यास पुस्तिका के तीसरे अध्याय का शेष प्रश्नों को पूरा करेंगे और आज हम लोग देखते हैं कि इसमें कौन से प्रश्न शेष रह गए हैं और उसे हम लोग आज पूरा करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने कुछ प्रश्न किए थे जिसमें खाली जगह भरो और इसमें हम लोगों ने किया था लिंग के अनुसार जो है शब्दों को अलग करना, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के शब्दों को, और कुछ यहाँ पे पद दिए गए थे जिनको खाली जगह में भरना था। और इसके बाद हम लोग छठा प्रश्न जो पिछले वीडियो में लास्ट में किए थे उसमें था निर्देशानुसारम वचनम परिवर्त्यताम। तो सभी बच्चे अपनी अभ्यास पुस्तिका निकाल लेंगे और उसमें निकालेंगे तृतीय पाठ है शब्द परिचय थ्री। तो ये तीसरा पाठ है शब्द परिचय, ये इसमें नपुंसक लिंग के शब्द दिए गए हैं और ये अभ्यास पुस्तिका रुचिरा के पेज नंबर सेवनटीन पर दिया हुआ है। तो हम लोग आज प्रश्न संख्या सात से शुरू करते हैं और इसमें लिखा हुआ है कि निम्नलिखितानाम पदानाम शुद्धम वर्ण विच्छेदम चीयताम। यहाँ पे निम्नलिखित पदों का शुद्धम मतलब शुद्ध, सही, वर्ण विच्छेदम वर्ण विच्छेद, चीयताम मतलब चुनिए। यहाँ पे वर्ण विच्छेद किया हुआ है शब्द का और उसमें से दो वर्ण विच्छेद किया हुआ है और जो सही है उसे चुनना है। तो यहाँ पे निम्नलिखित पदों का शुद्ध वर्ण विच्छेद चुनो, चीयताम मतलब होता है चुनो। तो क का पहले हम लोग देखेंगे रामः। रामः पद का जो है यहाँ पे वर्ण विच्छेद किया हुआ है और वर्ण विच्छेद में व्यंजन और स्वर अलग किए जाते हैं और वर्णों को, क्योंकि वर्णों में स्वर और व्यंजन दोनों आते हैं और यहाँ पे स्वर और व्यंजन दोनों को अलग किया गया है। तो पहले में लिखा है कि र प्लस आ प्लस म प्लस अह, रामः, और दूसरे में लिखा है र आ म आह, अंत में आह लिखा है, जबकि दिए गए पद में अह है, रामः। तो दूसरा वाला जो वर्ण विच्छेद है वो गलत है, जो सही वर्ण विच्छेद है वो हम यहाँ पे लिखते हैं। तो उत्तर सात हम लोग लिखेंगे। उत्तर सात का क हम लोग करेंगे। यहाँ रामः का वर्ण विच्छेद दिया हुआ है, तो रामः का वर्ण विच्छेद जो है रा है पहले, फिर म अ और विसर्ग है। तो रा म के आगे अ लिखेंगे, यहाँ पे अ हो जाएगा। तो रामः ये बनेगा रामः। तो पहला वाला वर्ण विच्छेद जो है वो सही है। और ख में लता का वर्ण विच्छेद दिया हुआ है, ख में लता का वर्ण विच्छेद दिया है। और इसमें पहला हम लोग देखेंगे जो वर्ण विच्छेद है, ल के बाद आ स्वर दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो दिए गए पद में ल में अ स्वर है तो ये पहला वाला गलत है और इसमें दूसरा वाला सही है। ल फिर अ स्वर है, फिर त है, फिर आ स्वर है, तो लता बन जाएगा। तो इसमें पहले ल का वर्ण विच्छेद किया जाएगा, ल और अ, फिर ता में आ की मात्रा है तो यहाँ पे आ जो है आ स्वर हो जाएगा, तो मिलकर बन जाएगा लता। और ग में शिक्षकः शब्द को वर्ण विच्छेद करना है, शिक्षकः, तो इसमें श में छोटी ई की मात्रा है और फिर क और श मिलकर क्ष बनता है और फिर कह है। तो यहाँ पे पहला वाला जो है शिक्षकः ये सही है और दूसरा वाला है शिक्ष, वहाँ पे क्ष एक साथ लिख दिया गया है तो इसलिए वो गलत है। तो पहले वाले शिक्षक का हम लोग यहाँ पे वर्ण विच्छेद करेंगे, शिक्षकः। तो इसमें जो है श में पहले छोटी ई की मात्रा है और उसके बाद फिर यहाँ पे क श और अ मिलकर क्ष बनता है, तो यहाँ पे क क्ष और अ, शिक्ष हो गया ये, और फिर क, तो क और अ, ये जो है वर्ण विच्छेद हो गया शिक्षक का, जो सही वर्ण विच्छेद है। तो इस तरह से शिक्षकः ये विसर्ग। अब है घ वाला वानरः। तो वानरः में पहला जो वर्ण विच्छेद दिया है व आ वा न आ ना, वाना कर दिया है, तो ये गलत है, न होना चाहिए वानरः, और इसमें अंत में आ स्वर भी दिया हुआ है, तो आ स्वर इसमें नहीं है, अंत में अ स्वर है। तो दूसरा वाला वर्ण विच्छेद सही है, वा न रह। तो यहाँ पे घ में जो पद दिया हुआ है वो है वानरः, और इसका शुद्ध रूप जो है वो है ये वाला वा है फिर न है, तो फिर यहाँ पे न और अ स्वर इसमें लगाएंगे, फिर र अ और विसर्ग है, फिर यहाँ पे र फिर अ स्वर के साथ स्वर के साथ जो है विसर्ग लगेगा, तो वानरः पद बनेगा।
और अब है अंग मक्षिका, इसमें भी क्ष आया है, आधा क और क्ष, ये आधा क क्ष और अ मिलकर क्ष बन जाएगा ये। तो इसी तरह से इसमें मक्षिका में भी बनाएंगे। तो इसमें जो है ये पहला वाला जो वर्ण विच्छेद है इसे सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। इसमें म अ म हो गया, क श क्ष हो गया और यहाँ पे छोटी ई लिखा है म क्षी और उसके बाद आ स्वर दिया हुआ है, क नहीं लिखा है। क के बाद आ स्वर होता तो ये सही होता, लेकिन यहाँ पे आ, क नहीं लिखा हुआ है। और दूसरे वाले वर्ण विच्छेद को ध्यान से देखेंगे, इसमें म और क क्ष ये भी सही लिखा है, लेकिन यहाँ पे बड़ी ई लगा दिया है, तो इसमें बड़ी ई नहीं होनी चाहिए, छोटी ई होनी चाहिए। इसे सभी बच्चे ठीक कर लेंगे मात्रा। और क आ का, तो ये सही है, केवल बड़ी ई की जगह पे छोटी ई होना चाहिए, जो कि सभी बच्चे अपने से इसे यहाँ से देख के लिख लेंगे। तो मक्षिका का जो वर्ण विच्छेद है इसमें विसर्ग नहीं लगा है, ये एक वचन का है मक्षिका। तो सबसे पहले इसमें म का वर्ण विच्छेद करेंगे, म और अ, ये म हो गया। उसके बाद क्ष में छोटी ई की मात्रा लगाना है, तो क क्ष और छोटी ई। और फिर इसके बाद है का, का के लिए क लिख के आ स्वर लगाएंगे तो का बन जाएगा, तो मक्षिका, ये वर्ण विच्छेद इसका हो गया। और अब हम लोग करेंगे च वाला कक्षा, इसमें भी क्ष का प्रयोग है, तो क क्ष और आ है तो आ स्वर लगाएंगे। तो इसमें जो है क अ और फिर क क्ष लिखा हुआ है, इसमें क के बाद श आना चाहिए, जो दूसरा वाला वर्ण विच्छेद है वो सही है। तो च का दूसरा वर्ण विच्छेद सही है, जिसमें कि लिखा है कक्षा का वर्ण विच्छेद, कक्षा, तो क और अ से क बना अक्षा, यहाँ पे क क्ष और आ ये मिलकर कक्षा बन जाएगा। और अब है छ मित्रम, इसमें त्र का प्रयोग हुआ है तो त र अ दोनों में हलंत रहेगा और अ स्वर रहेगा तो त्र बन जाएगा। तो इसमें मित्रम देखते हैं इसमें कौन सा वर्ण विच्छेद सही है। तो इसमें जो है मित्रम में पहला वाला दिया हुआ है वर्ण विच्छेद, हम लोग देखेंगे म ई मी त र अ त्र और म में हलंत लगा है, तो मित्रम ये बिल्कुल सही है। और दूसरे में लिखा है म ई मी त र के बाद अ छूट गया है, अ स्वर नहीं लिखा है, इसलिए ये गलत है। तो यहाँ पे हम लोग मित्रम का वर्ण विच्छेद करेंगे, म ई मी और त र और अ, म लिख के हलंत। मित्रम, ये त, र और अ ये आधा आधा है, इसे मिला के त्र बन, त्र बनेगा और म हल लगा के म लिखेंगे। और अब है पत्रम, इसमें भी त्र आया है और इसमें पत्रम का पहला जो वर्ण विच्छेद है वो लिखा है पा, प, आ, पा हो गया, पहला ही ये गलत है वर्ण विच्छेद। प आ की जगह पे प अ होना चाहिए तब प बनता। पत्रम है तो प हमें लिखना है, पा नहीं लिखना है। तो फिर त्र के लिए त र के बाद अ होना चाहिए, तो त र के बाद अ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर अ नहीं लिखा है और म सही लिखा है लेकिन अ उसके पहले नहीं लिखा है। और जो दूसरा वर्ण विच्छेद है इसमें हम लोग देखेंगे कि पहला वर्ण विच्छेद हमें प का करना है तो प अ ये बिल्कुल सही है, फिर त्र है, त र अ त्र और म, तो ये वर्ण विच्छेद सही वर्ण विच्छेद है। तो ज में यहाँ पे लिखा है पत्रम, तो हम लोग पत्रम का वर्ण विच्छेद करेंगे। तो प अ से प बन गया, त र और अ मिलकर त्र बन गया और म हलंत लगा के पत्रम। तो ये जो है रूप वर्ण विच्छेद का हो गया। ये सभी बच्चे तीनों ही पाठ में, पहले दूसरे तीसरे पाठ में वर्ण विच्छेद दिया हुआ है, तो इसे बच्चे अपने से भी कर सकते हैं और यहाँ से भी देख के वो मिला सकते हैं कि कौन सा सही है। और अब हम लोग आठवां प्रश्न करेंगे। उदाहरणानुसारम, उदाहरण अनुसारम रूपाणि पूरयत, रूप पूरे कीजिए। तो यहाँ पे एक लिख के बताया हुआ है और अंतिम उच्चारण सबका एक जैसा रहेगा, केवल शुरू का शब्द बदल जाएगा। तो शुरू का पद जो है वो बदल देना है, जो लिखा है उसी से अंतिम उच्चारण एक जैसा होना चाहिए। तो एक वचन में एक जैसा उच्चारण आएगा, जैसे यहाँ पे क्री धातु से करना अर्थ होता है और एक वचनम में करोति, द्विवचनम में कुरुतः और बहुवचन में कुर्वन्ति। ती तः अंति, ती जो है उच्चारण एक वचन में आया है, तः उच्चारण द्विवचन में आया है और अंति उच्चारण बहुवचन में आया है। तो यहाँ पे जो दूसरा पहला खाली जगह है वो है नम धातु से। नम जो है वो मूल धातु है और नम से यहाँ पे बना है, जो लिखा हुआ पद है वो है नमतः। तो नमतः द्विवचन में लिखा है और एक वचन में ती आता है नमति, नम में ती जोड़ेंगे नमति, नमति नमतः नमंती रूप बनेगा। करोति कुरुतः कुर्वन्ति। और पठ धातु का बच्चे जानते हैं, पठति पठतः पठन्ति। तो ती तः अंति का उच्चारण ध्यान में रखना चाहिए। तो इससे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन ये प्रथम पुरुष का है। पठति पठतः पठन्ति ये लट लकार जो है वो प्रथम पुरुष का रूप है। अलग अलग पदों का यहाँ पर रूप बनाया गया है। तो इसे भरना है। तो सबसे पहले जो यहाँ पे खाली जगह है वो नम धातु से नमति बनेगा। तो ये सभी बच्चे कर लिए होंगे इसे पूरा। और अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। और आठवें प्रश्न में हम लोग रूप पूरा करेंगे। जो खाली जगह है केवल वही शब्द यहाँ लिखा जाएगा और बाकी पुस्तक में लिखा हुआ है तो बच्चे देख के उसे खाली जगह में भर लेंगे। और ये बच्चे खुद से भी कर सकते हैं, पहले कोशिश करेंगे और फिर उसे मिला लेंगे पूरा करने के लिए। तो अब हम लोग यहाँ पे आठवें प्रश्न का उत्तर लिखेंगे, प्रश्न आठ और उत्तर आठ यहाँ पे है और उत्तर आठ में हमें भरना है। तो सबसे पहले जो है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ये यहाँ पे हेडिंग डाल देते हैं। एक वचनम, द्विवचनम और बहुवचनम। बहुवचनम ये जो है इसी के नीचे हम लोग को खाली जगह भरना है। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं नम धातु से। पहला खाली जगह है करोति पठति, वैसे ही नम धातु से नमति, तो यहाँ पे बन जाएगा नमति। ये खाली जगह में लिखना है। नमतः लिखा हुआ है और दूसरा जो खाली जगह है वो बहुवचन का है, तो नमति नमतः नमन्ति रूप बनेगा प्रथम पुरुष में। और अब यहाँ पे गम धातु का अर्थ होता है जाना, तो इसमें गच्छति, ती तः अंति होता है, गच्छति यहाँ पे पहले से लिखा है और आगे दो खाली है तो यहाँ पे हो जाएगा ये पहला है। अब यहाँ पे दूसरा लिखते हैं गच्छति, गच्छता हो जाएगा, द्विवचन है तो गच्छति पहले से लिखा है और ये खाली जगह में भरना है और गच्छन्ति, ये एक ही लकार के प्रथम पुरुष का यहाँ पे शब्द दिया है, इसलिए बहुत अगर बच्चे ध्यान देंगे तो बहुत जल्दी इसे सीख लेंगे। और अब है पठ धातु से, जो तीसरा है वो पठ धातु से यहाँ पे लिखना है पठति। यहाँ पे पहला दूसरा एक एक वचन द्विवचन लिखना है। तो पहला है पठति, और दूसरा जो खाली जगह है पठता है, और तीसरा लिखा हुआ है। तो वहाँ पे जो जगह लिखा हुआ है वहाँ हम डैश कर दे रहे हैं क्योंकि वहाँ पे पुस्तक में लिखा है। अब है हस धातु से हंसना होता है, तो यहाँ पे हस धातु से हंसना है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, इसमें पहला और अंतिम जगह खाली है तो हस धातु से हसती बनेगा और आखिरी खाली है तो हसंती। और इसी तरह से यहाँ पे लिख से लिखती लिखा हुआ है, लिखती लिखतः लिखंती, तो लिखती लिखतः लिखंती ये रूप बन जाएगा। और अब है चल, चल का मतलब होता है चलना, जो यहाँ पे लिखा हुआ है चल का मतलब है चलना, और इसमें चलंती लिखा हुआ है बहुवचन, तो पहले एक वचन में बन जाएगा चलती चलतः, चलती, और यहाँ पे चलता द्विवचन में हो जाएगा। ये सब में तह उच्चारण आ रहा है अंत में, इसमें सब में ती उच्चारण आ रहा है, इसमें अंति उच्चारण आ रहा है, और चलंती यहाँ पे लिखा हुआ है। रक्ष मतलब रक्षा करना होता है, तो रक्ष मतलब रक्षा करना, तो इसमें जो है रक्षतः द्विवचन लिखा है, तो यहाँ पे हो जाएगा रक्षति, रक्षतः लिखा है और यहाँ पे हो जाएगा रक्षंती, रक्षा करते हैं, रक्षंती। और अब है गै, गै ये गाय जो गाना गाते हैं उनके लिए गै का प्रयोग किया गया है, तो गायति गायतः गायंती, तो एट में हो जाएगा गायति लिखा हुआ है, गायतः गायतः और गायंती, यहाँ पे बहुवचन में बन जाएगा गायंती। और अब जो है यहाँ पे पत, पत का मतलब होता है गिरना, वृक्षात पत्रम पतति, पत्रम मतलब पत्ता और पत का अर्थ है यहाँ पे गिरना, गिरता है, पतति मतलब गिरता है। तो इसमें पत धातु से पहला दूसरा जगह खाली है, एक वचन द्विवचन, तो पतति पततः, पतंती पहले से लिखा है, पतति कोई एक चीज़ गिरती है तो पतति बोलते हैं, कोई दो चीज़ गिरती है तो पततः, और अनेक के लिए पतंती का प्रयोग करते हैं। और अब है यहाँ पे अस, अस का अर्थ होता है होना, जैसे कि है, तो यहाँ पे अस्ति लिखा हुआ है और द्विवचन में अस्तः और बहुवचन में संति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे अस्ति लिखा है, अस्तः द्विवचन में और संति बहुवचन में लिखा जाता है। तो अब हम लोग इसके आगे का करेंगे खाद। खाद मतलब खाना। खादती खाता है एक के लिए और खादता यहाँ पे लिखा है और बहुवचन की जगह खाली है खादंती। तो यहाँ पे हो जाएगा खादती और खादंती हमें लिखना है एक वचन में। खादती, खादता लिखा हुआ है और यहाँ पे खादंती लिखना है, तो ये खादंती हो गया। और इसके बाद जो है विकस। विकस का अर्थ होता है खिलना। जैसे विकसति, कमलम विकसति, कमल खिलता है। तो यहाँ पे उसके लिए विकस जो है वो मूल धातु है और इसमें अंतिम बहुवचन लिखा हुआ है, एक वचन और द्विवचन लिखना है। तो इसमें हम लोग लिखेंगे एक वचन में विकसति, यहाँ पे हो जाएगा विकसति, खिलता है, कोई एक चीज़ रहेगा तो विकसति। और द्विवचन में विकसतः, तह उच्चारण आ जाएगा विकसतः और बहुवचन लिखा हुआ है। और इसके बाद सभी बच्चे इसे अपनी पुस्तक में पूरा कर लेंगे। और इसके बाद जो शेष यहाँ पर कुछ और भी यहाँ पे दिया हुआ है, स्मृति, कुर्द और क्रीड, खेल, इन सबको हम लोग अभी यहाँ पे ऊपर लिखते हैं। हमने नंबर डाल दिया है और किताब में अभ्यास पुस्तिका में नहीं डाला है, लेकिन यहाँ पे हमने नंबर डाल दिया है कि पता चले कितने सारे शब्द यहाँ पर कराए जा चुके हैं। तो बारह तक हम लोग कर चुके हैं। ऊपर का थोड़ा सा हम मिटा देते हैं और यहाँ पे हम लोग शेष जो बचा हुआ है उसको पूरा करेंगे। तो इसमें हम लोग यहाँ पे बारह के बाद तेरहवां शब्द हम लोग देखते हैं। थर्टीन नंबर पे जो पद दिया हुआ है धातु रूप, तो यहाँ पे विकस का हम लोग किए थे विकसति विकसतः, और अब हम लोग स्मृति का करेंगे। यहाँ पे पहला लिखा हुआ है, दूसरा नहीं लिखा है, स्मरतः और स्मरंती। स्मरंती ये स्मर का अर्थ होता है याद, याद करना। तो स्मरति मतलब कोई एक चीज़ के लिए प्रयोग है, स्मरतः और स्मरंती। और अगला पद है धातु रूप कुर्द। कुर्द मतलब कूदना। तो यहाँ पे कुर्दतः लिखा हुआ है, द्विवचन लिखा है तो कुर्दतः है, तो हमें तह की जगह पे ती करना है, कुर्दती एक वचन में, तो कुर्दती, कुर्दती कुर्दतः लिखा है और यहाँ पे बहुवचन में कुर्दंती, अंति उच्चारण आ जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा है अभ्यास के लिए।
कि एक प्रथम पुरुष का अच्छी तरह से यहाँ पे अभ्यास हो जाएगा। क्रीड मतलब खेलना, खेलना यहाँ पे दिया हुआ है, क्रीडति, क्रीडंती बहुवचन यहाँ पे लिखा हुआ है और हमें एक वचन और द्विवचन लिखना है, ती और तह वाला। तो क्रीड मतलब खेलना होता है, तो क्रीडति। केवल हमें अंतिम उच्चारण यहाँ पे बदलना है, अंति की जगह पे ती करना है, क्रीडतः यहाँ द्विवचन में हो जाएगा क्रीडतः और बहुवचन लिखा हुआ है। और अब है खेल, जैसा कि धातु रूप से ही पता चल रहा है, खेल मतलब खेलना, और ये वो धातुएं हैं जो बदलती नहीं हैं। जैसे दृश्य धातु है तो वो बदल जाता है, पश्यति पश्यता, दृश्य मतलब देखना होता है तो वो पश्यति पश्यता पश्यन्ति चलता है। और इसी तरह से गम मतलब जाना होता है तो गम का गमति नहीं चलता है, गच्छति चलता है। तो ये धातुएं ऐसी हैं जो बदलती नहीं हैं। तो खेल यहाँ पे खेलती लिखा हुआ है, फिर हमें द्विवचन लिखना है खेलतः, यहाँ पे खेलतः और बहुवचन में हो जाएगा खेलंती। तो इस तरह से ये खाली जगह में भरा जाएगा। और इसके बाद है नृत्य। नृत्य मतलब नाचना, जैसे पठ मतलब पढ़ना होता है और उससे पठति, पठतः, पठंती रूप बनता है, वैसे ही नृत्य मतलब नाचना होता है। नृत्यति, नृत्यतः, नृत्यंती। और नृत्यति में कोई पूछे कि इसमें मूल धातु क्या है तो नृत्य है, नृत्य मतलब नाचना। तो यहाँ पे आगे हो जाएगा नृत्यति एक वचन में, और बहुवचन का जगह खाली है तो हम लोग बहुवचन में लिखेंगे नृत्यंती। शुरू का वही रहता है, केवल अंतिम जो है वो बदलता है उच्चारण। और भ्रम मतलब होता है घूमना, तो भ्रम का अर्थ होता है घूमना, तो भ्रमति, ये पद पहले भी बच्चे सुने हैं पाठ में, भ्रमति भ्रमतः भ्रमंती, तो यहाँ पे भ्रम धातु का अर्थ होता है घूमना। तो इसमें भ्रमंती लिखा हुआ है पहले से, तो हम लोग एक वचन में लिखेंगे भ्रमति, द्विवचन में भ्रमतः, ती हटा के इसकी जगह पे तह कर देंगे और भ्रमंती लिखा हुआ है। और अंतिम है खन, खन मतलब खोदना, तो यहाँ पे खन का जो है यहाँ पे एक लिखा हुआ है खनति, तो खनति लिखा हुआ है तो खनतः खनंती, खनति खनतः खनंती।
तो ये हम लोग का हो गया प्रथम पुरुष में दिए गए बहुत सारे यहाँ पे मूल धातुएं दी गई हैं जिसको कि एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में उससे रूप बनाना है। तो ये हम लोगों ने तीसरे पाठ का शेष प्रश्न पूरा कर लिया है और सभी बच्चे इसे अभ्यास पुस्तिका में भी पूरा कर लेंगे। और अब हम लोग शुरू करते हैं चतुर्थ पाठ विद्यालय। तो विद्यालय का हम लोग शुरू में जो दिया है उसे यहाँ पे आज पढ़ लेंगे और ये सभी बच्चे इसे पूरा कर लेंगे। ये अंतिम प्रश्न का जो है उत्तर यहाँ पे पूरा हुआ है और यहाँ पे वही पद लिखे गए हैं, धातु रूप लिखे गए हैं जो खाली जगह में लिखना है। तो इसे सभी बच्चे पूरा कर लेंगे। और अब हम लोग शुरू करेंगे चतुर्थ पाठ। और चतुर्थ पाठ विद्यालय है, तो यहाँ पे हम लोग हेडिंग डालेंगे चतुर्थ पाठ विद्यालय, विद्या का आलय विद्यालय। तो ये हम लोग का पाठ है और इसमें हम लोग देखते हैं कि शुरू में लिखा हुआ है मध्यम पुरुषः उत्तम पुरुषः च। सभी बच्चे 19 पेज नंबर पर निकालेंगे चतुर्थ पाठ विद्यालय, मध्यम पुरुषः उत्तम पुरुषः च। अभी इससे पहले पाठ में हम लोगों ने प्रथम पुरुष के धातु रूप का अभ्यास किया था। बहुत सारे मूल धातुएं थी और उसका अर्थ भी हम लोग जाने कि उसका क्या अर्थ है। और यहाँ पर मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुषः च, च का प्रयोग संस्कृत में बाद में होता है, इसीलिए यहाँ पर मध्यम पुरुषः उत्तम पुरुषः लिखने के बाद च का प्रयोग हुआ है। और इसका च का अर्थ होता है और। हिंदी में और का प्रयोग बीच में करते हैं, जैसे कि मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि एक वचनम, द्विवचनम और बहुवचनम। यहाँ पे ये हेडिंग डली हुई है, शीर्षक डला हुआ है और इसमें एक वचनम में लिखा है ये अहम आवाम वयम, ये सर्वनाम पद है। अहम आवाम वयम, ये त्वम युवाम यूयम और मम आवयोः अस्माकम। अहम का अर्थ होता है मैं, आवाम हम दोनों और वयम हम सब। त्वम का अर्थ होता है तुम, युवाम तुम दोनों और यूयम तुम सब। और इसके बाद जो है मम जो है मेरा, आवयोः हम दोनों का और अस्माकम हम सबका, हमारा। अस्माकम मतलब हमारा, जो हम सबका है।
तव मतलब तुम्हारा, युवयोह तुम दोनों का, और युष्माकम। ये जो है अस्मद और युष्मद का जो है षष्ठी विभक्ति का रूप है, मम आवयोह अस्माकम और तव युवयोह युष्माकम। तो इसका अर्थ बहुत अच्छे से समझ लेना है। अहम सह तौ ते, ये पहले भी बताया गया है, प्रथम पुरुष का सर्वनाम शब्द है, और त्वम युवाम यूयम ये मध्यम पुरुष का है, और अहम आवाम वयम ये उत्तम पुरुष का होता है, यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है। और धातु रूपाणी में लिखा है पठसी, पठथः पठत, पठति पठतः पठन्ति, ये प्रथम पुरुष में हो गया, और पठसी पठथः पठत ये मध्यम पुरुष में हो गया, और पठामि पठावः पठामः ये उत्तम पुरुष में हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष का सर्वनाम शब्द और उसके साथ प्रयोग किए जाने वाली क्रिया का यहाँ पर जो है लिखा हुआ है। और फिर अंत में इसमें लिखा है धातु रूपाणी में अस्मि, अस्मि मतलब हूँ, और स्वः, स्वः मतलब हैं, दो के लिए, हम दो हैं, यानी कि दो के लिए स्वः का प्रयोग करते हैं और हम सब हैं के लिए स्मः का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे जो है अहम के साथ अस्मि, आवाम के साथ स्वः और वयम के साथ जो है स्मः का प्रयोग होता है। तो अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि लिखा है पहले प्रश्न में कि उचितैः धातु रूपैः वाक्यानि पूर्यत, उचित धातु रूप से वाक्य पूरे करो। तो यहाँ पे त्वम जो है वो मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो हमें क्रिया भी मध्यम पुरुष एक वचन की लेनी है, तो हमें द्विवचन का लेना होगा, मध्यम पुरुष एक वचन का। तो यहाँ पे मध्यम पुरुष एक वचन में पठसी लिखा है, तो यहाँ पे पठसी विकल्प दिया हुआ है, पठथः दिया है और पठत दिया है। तो त्वम जो है वो कर्ता, वो प्रथम मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो हमें क्रिया भी मध्यम पुरुष एक वचन की करनी होगी। और इसी तरह से ख जो है वो युवाम पट, युवाम लिखा हुआ है, युवाम मतलब तुम दोनों, और यहाँ पठत, पठथः और पठसी ये विकल्प दिए हैं। तो युवाम द्विवचन का है मध्यम पुरुष, तो यहाँ पे पठतः का प्रयोग होगा। और ग में यूयम, यूयम मतलब तुम सब, तो यूयम जो है वो मध्यम पुरुष बहुवचन में आता है, और इसलिए यहाँ पे हम लोग पठामी पठावह तो ये उत्तम पुरुष में है, पठत हम लोग करेंगे। और घ में है अहम, उत्तम पुरुष एक वचन में चलसी, चलामी, चलामः, तो यहाँ पे चलामी जो है वो सही है। और अंगा में आवाम, आवाम मतलब हम दोनों, तो ये उत्तम पुरुष द्विवचन है। तो इसमें नमाव, नमामः, नमावह और नमत ये दिया हुआ है, तो नमावह जो है वो सही उत्तर है। और वयम, वहाँ यहाँ वयम दिया है उत्तम पुरुष बहुवचन का, तो भ्रमति, भ्रमावह, भ्रमामः, तो ये भ्रमामः जो है ये सही विकल्प है। तो भ्रमामः यहाँ पे वयम भ्रमामः हो जाएगा। तो आज हम लोग ये पहले प्रश्न को समझ लिए हैं और कल अगले वीडियो में हम लोग इस प्रश्न को लिखेंगे और सभी बच्चे अभ्यास पुस्तिका में पूरा करेंगे। और इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।